Hello everyone, welcome back to my channel. So episode 19 के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि लिंजी और क्वीन हक कर रहे होते हैं एक दूसरे को। तभी क्वीन देख लेता है कि जो गुंडा आ रहा है वो उसे मारने के लिए आ रहा है। तो वो लिंजी को बोलता है कि लिंजी मेरी बात ध्यान से सुनो, जितना जल्दी हो सके तुम यहाँ से चले जाओ और कार में बैठकर तुम घर चली जाओ। तो लिंजी बोलती है बट मैं तुम्हें छोड़कर कैसे चली जाऊँ। क्वीन उसे बोलता है कि अभी मेरे पास तुम्हें कोई सिचुएशन को एक्सप्लेन करने का टाइम नहीं है, तुम प्लीज़ जल्दी से यहाँ से चली जाओ, मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा करो। और फिर वो लिंजी को भेज देता है। उसके बाद वो गुंडा चाकू निकालता है और क्वीन को मारने जाता है। उसके बाद क्वीन उस गुंडे से फाइट करता है, बट उस गुंडे के हाथ में चाकू रहता है तो वो क्वीन के ऊपर वार कर देता है, जिससे क्वीन के शोल्डर में कट आ जाता है। उसके बाद क्वीन भी उस गुंडे से फाइट करता है। तभी पुलिस के हॉर्न की आवाज़ आती है तो गुंडा वहां से भाग जाता है। तभी लिंजी आती है क्वीन के पास और उससे पूछती है कि तुम्हें चोट तो नहीं लगी। क्वीन उसे बोलता है कि क्या पुलिस को तुमने कॉल किया है? तो लिंजी बोलती है नहीं, मैंने कॉल नहीं किया, मेरे पास उतना टाइम नहीं था क्योंकि पुलिस को आने में वक्त लगता, इसलिए मैंने कार की हेडलाइट को ऑन कर दिया और फोन से सायरन की आवाज़ बजा दी, जिससे उस गुंडे को लगे कि पुलिस आई है। तो क्वीन बोलता है तुम तो सच में बहुत ज़्यादा तेज निकली। लिंजी उसे बोलती है कि चलो जल्दी से यहाँ से चलते हैं वरना वो गुंडे लोग वापस आ जाएंगे। उसके बाद वो क्वीन को लेकर चली जाती है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर लिंजी क्वीन के चोट पर पट्टी लगा रही होती है और उससे बोलती है कि तुम श्योर हो कि तुम्हें हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है? मैं तो बोलती हूँ एक बार हॉस्पिटल चल लेते हैं, क्या पता इसके वजह से तुम्हें इन्फेक्शन ना हो जाए। तो क्वीन उसे बोलता है कि तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्या मेरे चेस्ट पर जो दाग हुआ था तुम उसे भूल गए? वो भी तो इस तरह का कट ही था, तो अगर मैं इन्फेक्टेड उससे होता तो क्या मैं आज यहाँ पर बैठे रहता? इस छोटे मोटे चोट से मुझे कुछ नहीं होगा, तुम चिंता मत करो। तो यहाँ पर लिंजी उसे बोलती है आज जो गुंडा आया था क्या वो मुझे मारने के लिए आया था? तो क्वीन उसे बोलता है नहीं, वो मुझे मारने के लिए आया था। तो लिंजी उसे बोलती है तुम्हें मारने के लिए, बट क्यों? तो क्वीन उसे बोलता है कि मेरे जैसे आम आदमी के लिए ये सब बातें नॉर्मल है। उसके बाद वो लिंजी को बोलता है कि लिंजी क्या तुम मुझसे एक प्रॉमिस करोगे? तो लिंजी बोलती है कि हाँ बोलो। तो क्वीन उसे बोलता है फ्यूचर में अगर कभी मेरे साथ कुछ हो जाता है और अगर मैं तुम्हारा साथ देने के लिए तुम्हारे पास नहीं रहता हूँ तो तुम एक बात याद रखना, चीसान ने जो तुम्हारे डैड का मर्डर किया है तुम उसका सबूत ढूंढोगी और फिर तुम वो डायरेक्ट पुलिस को दे दोगी। इससे चीसान को कम से कम 10 से 15 साल की जेल तो आराम से हो जाएगी और इसके वजह से तुम्हें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पुलिस अपना काम आराम से कर देगी और जब चीसन को जेल हो जाएगी तो फिर तुम्हारे लाइफ में सब कुछ आसान हो जाएगा। उसके बाद तुम ये सारी चीज़ें भूल जाना और अपनी ज़िंदगी में एक नई शुरुआत करना एक नई जगह पर।
तो लिंजी उसे बोलती है कि तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, मैं ऐसा प्रॉमिस तुम्हारे साथ नहीं कर सकती क्योंकि तुम्हें कभी कुछ होगा ही नहीं। उसके बाद लिंजी बोलती है तुम्हें मेरे लिए ठीक से रहना होगा क्योंकि तुमने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन किया है और तुम मेरे एम्प्लॉय हो, तो मैं जैसा बोलूँगी तुम वैसा करोगे। अगर तुम्हें सच में कुछ हो जाता है तो मैं तुम्हारे सैलरी से तुम्हारा सारा पैसा काट लूंगी। और लिंजी इस तरह से इससे बोलती है क्योंकि वो बहुत सैड रहती है क्वीन को लेकर के, और फिर वो रोने लगती है। उसके बाद क्वीन उसे बोलता है ठीक है, अगर तुम मुझसे वादा नहीं करोगी तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं अपने आप को कभी भी कुछ होने नहीं दूंगा। उसके बाद दोनों एक दूसरे को हग करते हैं। उसके बाद लिंजी सो जाती है तो क्वीन उसे उठा करके उसके रूम में ले आता है और उसे सुला देता है और फिर वो उसके फोरहेड पर किस करता है। उसके बाद वो गुस्से से चीसन के पास जाता है और उसका कॉलर पकड़ लेता है और बोलता है कि तुम अपना ये छोटा मोटा गेम खेलना कब बंद करोगे, क्योंकि उन गुंडों को चीसन नहीं भेजा था इसलिए क्विन गुस्से में रहता है। यहाँ पर चीसन बोलता है कि तुम अभी जितना हेल्दी दिख रहे हो मुझे तो लगता है तुम्हें कोई चोट ही नहीं लगी है ना। तो क्वीन उसे बोलता है चीसन अगर तुम मर्द हो ना तो सामने से वार करो, इस तरह पीठ पीछे बार बार गुंडे क्या भेजते हो। तो यहाँ पर चीसन उसे बोलता है कि क्वीन वैसे तुम बस अपने लिए सोच रहे हो, तुम्हें पता नहीं है जिस ऑर्गेनाइजेशन को मैंने कॉन्ट्रैक्ट पेपर भेजा है तुम लोग को मारने के लिए, उसमें सिर्फ तुम्हारा नाम नहीं है बल्कि उसमें लिंजी का भी नाम है, तो तुम लोग दोनों ही मेरे हाथों से नहीं बच सकते हो। यहाँ पर क्वीन उससे बोलता है अगर तुमने लिंजी को थोड़ी सी भी चोट पहुंचाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। तो यहाँ पर चीसान उसे बोलता है तो ठीक है, मैं भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ ये देखने के लिए कि आखिर तुम जितना बोलते हो उतना कर भी पाते हो या नहीं। तुम लिंजी को बचाने की कोशिश करो, बट तुम्हारे मॉम का क्या होगा। क्वीन अपनी मॉम की बात सुनकर और गुस्सा हो जाता है। उसके बाद चीसन यहाँ पर बोलता है अगर तुम्हें वापस से सब कुछ नॉर्मल चाहिए तो मुझसे माफी मांगो, क्योंकि मैंने जिस ऑर्गेनाइजेशन को तुम लोग को मारने का कॉन्ट्रैक्ट दिया है उस ऑर्गेनाइजेशन को तुम जानते नहीं हो। वो लोग अपना टास्क पूरा करके ही मानेंगे, वो लोग कभी भी अपना टास्क अधूरा नहीं छोड़ते हैं। तो क्या बोलते हो, क्या मुझसे माफी मांगोगे तुम? एक बार ट्राई करके तो देखो। तो यहाँ पर क्वीन बहुत गुस्सा हो जाता है और जो वाइन की बॉटल्स रखी रहती है उसे तोड़ देता है और फिर वो चीसन को मारने के लिए जाता है और बोलता है तुम मुझे ज्यादा गुस्सा मत दिलाओ क्योंकि तुम जैसे चूहे बिल्ली का खेल खेल रहे हो, मुझे ये सब नहीं आता। और जहाँ तक मुझे इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता है, तुमने उस ऑर्गेनाइजेशन को कॉन्ट्रैक्ट दिया है ना मुझे और लिंजी को मारने का, तो अगर तुम ही मर जाओगे तब फिर वो लोग क्या करोगे, तब तो तुम्हारा जो ये कॉन्ट्रैक्ट है वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। ये तो कहीं के भी कॉन्ट्रैक्ट का रूल है, है ना। तो बोलो क्या बोलते हो, मैं तुम्हें मार के यहीं से गायब कर दूं। उसके बाद चीसन क्वीन से माफी मांगने लगता है और बोलता है कि क्वीन शांत हो जाओ, मुझे माफ कर दो, हम लोग दोनों एक दूसरे का सीक्रेट तो जानते ही हैं, तो क्यों ना तुम थोड़ा सा शांति से काम लो, एक काम करते हैं, एक डील करते हैं। तो क्वीन उसे बोलता है क्या डील बोलो। तो चीसन उसे बोलता है पहला डील ये है कि तुम्हारे पास जितना भी होंगफू ग्रुप का शेयर है तो मुझे वो सारा दे दो, और दूसरा डील ये है कि ये घर को छोड़ करके अभी चले जाओ और लिंजी को भी भूल जाओ। तो दो जिंदगी के लिए दो कंडीशन, तो बोलो क्या तुम्हें ये डील मंजूर है? और मेरे पास जो 60 मिलियन वॉन है वो भी मैं तुम्हें दे दूंगा। तो यहाँ पर क्विन बोलता है मैं लिंजी को छोड़कर नहीं जाऊंगा। तो यहाँ पर चीसान उसे बोलता है कि मैं लिंजी को कभी भी चोट पहुंचाने की कोशिश नहीं करूंगा, और वैसे भी मैं लिंजी को क्यों चोट पहुंचाऊंगा, अगर तुम मुझे सारा होंगफू ग्रुप का शेयर दे दोगे तो बोलो। तो यहाँ पर क्विन बोलता है कि ठीक है, मुझे ये डील मंजूर है। तो चीसान उसे बोलता है तो बोलो तुम मुझे वो शेयर कब दे रहे हो? क्वीन उसे बोलता है जब मैं ये श्योर हो जाऊंगा तुम अपना दिया हुआ प्रॉमिस पूरा करते हो या नहीं। तब चीसान उसे बोलता है कि हमारे बीच में जब भी डील हुई है तुमने मुझे हमेशा धोखा दिया है, क्यों ना इस बार तुम ईमानदारी से इस डील को पूरा करो। तो यहाँ पर चीसान बोलता है तुम क्या सोचते हो कि तुम विश्वास करने के लायक हो? तो चीसान उसे बोलता है तो एक काम करते हैं, मैं उस ऑर्गेनाइजेशन को मना कर देता हूँ तुम लोग दोनों को मारने के लिए, उसके बदले तुम 3 दिन के अंदर लिंजी और इस फैमिली को छोड़ करके यहाँ से चले जाओ, उसके बाद जो असली डील है उसकी शुरुआत करेंगे। बट क्वीन उसे कुछ नहीं बोलता है और फिर वहां से वो चला जाता है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्द ही इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊंगी, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से न्यू वीडियो के साथ।